अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. जैसा कि आप सब ने मेरी joint pain relief makhana recipe को बहुत ज़्यादा पसंद किया, जिसका I card आप ऊपर देख सकते हैं, और मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि आप हमें बहुत कम बजट में कैल्शियम रिच और joint pain relief makhana recipe बताएं। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत कम बजट में एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बूढ़ों, जवानों, बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। तो आज की वीडियो तो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tasty food with Noreen. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी जो ताकत से भरपूर है। तो चलें इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एक कप phool makhana, जिसे Lotus Seed या Fox nuts भी कहते हैं। अगर हम इसके फ़ायदे की बात करें तो इसमें बहुत वाफर मिकदार में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होते हैं, इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होती है, शुगर और दिल के मरीज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, और इसमें कैल्शियम की मिकदार दूध से भी ज़्यादा होती है। जो हमने दूसरी चीज़ ली है वो है भुने काले चने, जिसे ब्लैक चिक पीस भी कहते हैं। ये भी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें fibre, zinc, calcium, folic acid और मिनरल्स होते हैं। काले चने हम ले लेंगे आधा कप। अब यहाँ पे हम लेंगे पॉपी सीड्स, जिसे खशखाश भी कहते हैं। ये हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है, ये हमारी याददाश्त को तेज़ करता है, नज़र को तेज़ करता है। वैसे तो ये छोटे छोटे दाने होते हैं, लेकिन ये बादाम से ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद होते हैं। यह हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और हड्डियों को मजबूत करता है। और भी इसमें बेशुमार बेशुमार फ़ायदे हैं। ये हम ले लेंगे वन टेबल स्पून। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है जैगरी पाउडर यानी गुड़ शक्कर, ये हम ले लेंगे टू टेबल स्पून। इसकी जगह आप मिश्री भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको प्रेफर करूँगी कि आप जैगरी पाउडर या ब्राउन शुगर लें अगर आप शुगर पेशेंट हैं। सबसे पहले एक फ्राइंग पैन लेंगे और इसे रखेंगे लो टू मीडियम फ्लेम में चूल्हे पर। और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे phool makhana. phool makhana को तीन से चार मिनट हम करेंगे रोस्ट, बिल्कुल ड्राई रोस्ट करना है। इसमें किसी किस्म का मक्खन या घी हम ऐड नहीं करेंगे। ये जितनी चीज़ें हमने ली है सब ड्राई होनी चाहिए। इसे हम रोस्ट करेंगे तकरीबन तीन से चार minute low to medium flame में। जब हल्का हल्का इसका कलर चेंज होने लगेगा, यानी कि ये वाइट से हल्के हल्के से गोल्डन होने लगेंगे और क्रिस्पी होने लगेंगे, तो हम इसे उतार लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। इसका टेस्ट बिल्कुल ऐसा होता है जैसे हम पॉपकॉर्न्स खाते हैं, लेकिन ये ताकत से बहुत ज़्यादा भरपूर होता है। इसके फ़ायदे मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब तीन से चार मिनट होने वाले हैं इसे रोस्ट करते करते। इसे हम निकालेंगे किसी बर्तन में और इसे हम कर लेंगे ठंडा रूम टेम्परेचर में। अब उसी फ्राइंग पैन में मैं ऐड कर दूंगी पॉपी सीड यानी खशखश, और बिल्कुल लो फ्लेम में मैं इसे करूँगी दो मिनट तक ड्राई रोस्ट। इसे भी ड्राई रोस्ट करेंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए, क्योंकि ज़रा सा भी मीडियम या हाई फ्लेम होगा तो ये फ़ौरन से डार्क होना शुरू हो जाते हैं और फिर डार्क होते होते ये जलना शुरू हो जाते हैं। तो हम इसे लो फ्लेम में करेंगे ड्राई रोस्ट सिर्फ दो मिनट के लिए। दो मिनट में ही इसकी बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। इसे भुनते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब इसकी हल्की हल्की सी खुशबू भी आने लगी है और इसका थोड़ा कलर भी चेंज होने लगा है। अब इसे भी किसी बर्तन में निकाल लें और रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लें।
ये दोनों चीज़ें हमने रोस्ट कर ली हैं। अब हम इसे डालेंगे किसी मिक्सी जार में। खसखस के बारे में आपको एक बात बताना मैं भूल गई कि जब हम इसे रोस्ट करने लगेंगे तो इससे पहले इसे चाय वाली छन्नी में डाल के थोड़ा छान लेंगे। इसमें थोड़ी बहुत मट्टी होती है और वो मट्टी छन जाए तो ज़्यादा बेहतर है। अब इन दोनों को पीस लेंगे हम और इसका हमने बना लिया है फ़ाइन सा पाउडर। ये फ़ाइन पाउडर इतना बारीक होना चाहिए, लेकिन अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के इंग्रेडिएंट्स। अब इसमें ऐड कर देंगे काले भुने चने और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे जैगरी पाउडर और इसे भी पीसकर इसका फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। इन तमाम तर चीज़ों को पीसने के बाद इसका इस तरह से हमने पाउडर बना लिया, बिल्कुल बारीक सा। अब आप इसे किसी एयर टाइट जार में बंद करके फ्रिज में रख सकते हैं और इसे आप यूज़ कर सकते हैं एक महीने तक। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक गिलास नीम गर्म दूध। इस बात का ख़ास ध्यान रखिएगा कि दूध नीम गर्म होना चाहिए, ठंडा या फ्रिज का लगा दूध नहीं होना चाहिए। नीम गर्म दूध में ये जल्दी डिज़ोल्व हो जाएगा और आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा। अगर आप पियेंगे, यानी कि बड़ों के लिए और बूढ़ों के लिए, जो बुज़ुर्ग हमारे हज़रात होते हैं उनके लिए और बड़ों के लिए, ये मैं इसमें ऐड करूँगी one table spoon. One table spoon या one and half table spoon आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करें। लेकिन अगर आप इसे देंगे अपने बच्चों को, यानी कि जो स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं, अगर आप उनको भी देना चाहते हैं दूध में डालकर, तो छोटे बच्चों के लिए, यानी कि जो आठ से दस साल तक के बच्चे हैं, उनके लिए आप इसमें डालेंगे सिर्फ वन टीस्पून। स्कूल गोइंग बच्चों की हड्डियाँ मजबूत करने के लिए और दिमाग तेज़ करने के लिए वन टीस्पून अगर आप इसे नीम गर्म दूध में बच्चों को दें या आप ख़ुद पिएँ, नाश्ते के एक घंटे बाद इसे अपनी रूटीन में शामिल कर लें, आपकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जिसमें कि आपके हड्डियों का दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द और दिमाग की तेज़ी के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। वेट लूज़ करने के लिए भी ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आपको लगे कि आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद है तो मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।